15 अगस्त लाल किले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जड़ा पढ़ता हूँ लाल किले से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूँ नहरू जी ने उन्हेंने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते जितना की यूरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं यह नहिरू जी लाल के लिए से बोल रहा है यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे कि वह कौमे यह ना समझे कि वह कौमे कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनत से हुई है और अक्ड से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं यानि यानि नहरूजी यानि नहरूजी की भारतियों के प्रती सोच थी कि भारतिया आलसी है नहरूजी की भारतियों के लिए सोच थी कि भारतिया कमक्ल के लोग होते हैं और आदानी अद्धक जी इंद्राजी की सोच भी उससे ज़्यादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल किले से पंद्रा अगस को कहा था बुर्भाग्यवर्ष हमारी आदत ये है कि जब कोई शुब काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखते के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही नहीं कर पाई लेकिन कॉंग्रेस का एकदम सटी का आकलन होना है कि आता है कॉंग्रेस के साही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे और आज भी आज भी वही सोच देखने को मिलती है